भाग दस। साहब, इस प्रकार तो आप किसी पर भी शक कर सकते हैं। ऐसे तो आप कह सकते हैं कि जॉर्ज सैमसन भी कातिल हो सकता है। हाँ, असल में मेरा अगला कैंडिडेट वही है। साहब, ये तो हद से बाहर की बात कर दी आपने। क्यों? उसने तो आज दोपहर बाद कहीं राजनगर में कदम रखा है। कल रात हत्या के समय तो वो शहर में भी नहीं था। तुम्हें कैसे मालूम कि कल रात वो यहाँ नहीं था? क्योंकि वो दिल्ली में था। तुम्हें कैसे मालूम कि कल रात वो दिल्ली में था? प्रश्न ऐसे पूर्वाग्रहपूर्ण था कि बंसल को तुरंत जवाब न सूझा। साहब, हवलदार चेतन कुमार ने आज सुबह खुद पीटर फ्रांकोजा को ट्रंक कॉल कर उसे दिल्ली बात करते हुए सुना था। आज सुबह सुना था ना? मैं कल रात की बात कर रहा हूँ। तो आप ये कहना चाहते हैं कि कल रात जॉर्ज सैमसन दिल्ली से यहाँ आया और कत्ल करके वापस दिल्ली चला गया? हाँ। कैसे आया होगा? उड़कर? हाँ, दिन में ट्रंक कॉल सुनने के बाद भी तो वो उड़कर ही पहुंचा था। आपका मतलब है कि पिछली रात दिल्ली से राजनगर और राजनगर से वापस दिल्ली कोई ऐसी प्लेन सर्विस उपलब्ध थी जो उसने ये हत्या करके वापस चला गया था? अगर इंडियन एयरलाइंस की ऐसी कोई सर्विस उपलब्ध नहीं थी तो उसे कोई प्राइवेट प्लेन या हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करने की सुविधा उपलब्ध होगी। आखिर वो नामी वकील है, उसके क्लाइंट भी बहुत बड़े बड़े लोग होंगे। उसका कोई क्लाइंट उसके लिए ये सेवा बखूबी कर सकता है। बंसल कुछ ना बोला। और उसका प्राइवेट सेक्रेटरी इब्राहिम उसकी ऐसी किसी करतूत में उसके साथ शरीक भी हो सकता है। तार बाबू और हरनाम सिंह द्वारा बयान किया कि पतले ठिगने आदमी का हुलिया उससे मिलता भी है। उद्देश्य? वकील के पास हत्या का क्या उद्देश्य सर? वही जो चेयरमैन के पास है, पुरानी आशिकी और विधवा की दौलत पर निगाह। बंसल खामोश रहा। इतनी संभावनाओं के बारे में सुन लेने के बाद अब भी तुम्हारी यही राय है कि हमें विधवा को गिरफ्तार कर लेना चाहिए? बंसल ने फ़ौरन इनकार में सर हिलाया। कहने का मतलब ये है कि इस केस में सब्र और इत्मीनान से कदम बढ़ाने की ज़रूरत है। आप ठीक कह रहे हैं साहब, फिर भी मैं सोचता हूँ कि मिसेस कॉटन का साधु से आमना सामना तो करवा ही दिया जाए। हो सकता है अपने खिलाफ एक चश्मदीद गवाह की गवाही से घबरा कर वो कुछ खुद ही अपने मुंह से उगल बैठे। हाँ, ये हो सकता है। साहब, मैं कुछ अर्ज करूं? सुधाकर बोला। हाँ हाँ बिल्कुल बोलो, क्या कहना चाहते हो? साहब, हम जानते हैं कि चेयरमैन हेनरी सिल्वेस्टर ने पादरी के पीछे प्राइवेट डिटेक्टिव लगाए हुए थे। ऐसा उन्होंने क्यों किया?
क्योंकि वो पादरी की सूजन से आशनाई वाली बात की तस्दीक करना चाहता था। वो तो चाहता था, लेकिन उसे ऐसी तस्दीक की ज़रूरत कैसे महसूस हुई? उसे किसने पादरी की सूजन से आशनाई की खबर की? किसी ने उसे ऐसी कोई खबर दी होगी तभी तो उसने हकीकत जानने के लिए पादरी के पीछे प्राइवेट डिटेक्टिव लगाए होंगे। मैं महसूस करता हूँ सर, हमें मालूम होना चाहिए कि यूँ चेयरमैन के सामने पादरी की चुगली करने वाला शख्स कौन था। उस शख्स की शिनाख्त से केस के कई पहलुओं पर रोशनी पड़ सकती है। बात तो तुम ठीक कह रहे हो, हमें ये सवाल चेयरमैन से करना चाहिए था बंसल। यस सर। ऐसा करो, कल हेनरी सिल्वेस्टर को हेडक्वार्टर में तलब करो। Right sir. तभी एकाएक वहाँ लगे टेलीफोन की घंटी बज उठी। बंसल ने आगे बढ़कर फ़ोन उठाया। वह कुछ क्षण सुनता रहा, फिर तनिक उत्तेजित स्वर में प्रभुदयाल से बोला, साहब, हेडक्वार्टर से नदी से निकली रिवॉल्वर के बारे में रिपोर्ट है। लो रिपोर्ट उनसे। बंसल कुछ क्षण फ़ोन सुनता रहा, फिर उसने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। साहब, रिवॉल्वर की शिनाख्त हो गई, वही मर्डर वेपन है, उसी से दोनों घातक गोलियां चलाई गई थी। और और फायर आर्म्स के रजिस्ट्रेशन के रिकॉर्ड के मुताबिक वो रिवॉल्वर पीटर फ्रांकोजा की मिल्कियत है। Very good. इस रिपोर्ट से मेरी कई थ्योरीज में से उस बात को बल मिलता है जो मैंने पीटर फ्रांकोजा के खिलाफ बयान की थी। तभी वहाँ पर एक हवलदार पहुँचा। उसके हाथ में सूती दस्तानों का एक जोड़ा था। उसने प्रभुदयाल को सैल्यूट मारा और बोला, साहब, ये दस्ताने बगल के कमरे से बरामद हुए हैं, इनमें से बारूद की गंध आ रही है। प्रभुदयाल ने दस्ताने उसके हाथों से लिए और दस्तानों को सूंघा। जले बारूद की हल्की सी गंध दोनों दस्तानों में थी, लेकिन दाएं हाथ के दस्ताने में वह अपेक्षाकृत ज़्यादा थी। एक दस्ताने के भीतर धागे से इंग्लिश के दो अक्षर खड़े हुए थे, ई सी। प्रभुदयाल ने उन अक्षरों को पढ़ा। ई सी से बनता है एलिजाबेथ कॉटन, पादरी की बीवी का नाम। बंसल। यस सर। कूच करो यहाँ से, मुझे अपना मनपसंद सूत्र मिल गया है। रात के दस बजे हेडक्वार्टर में प्रभुदयाल के पास इकबालपुर से ट्रंक कॉल आई। फ़ोन सब इंस्पेक्टर चंद्रकांत का था, जो कि दिन में आंधी तूफान की तरह इकबालपुर रवाना किया गया था। बोलो चंद्रकांत। क्या कैप्सूल्स में जहर था? कब की बात है ये? सन अठहत्तर की। हम्म हम्म यानी कि तकरीबन पाँच साल पहले की। हम्म और इस बात की तस्दीक करने वाला कोई गवाह है वहाँ? है। वेरी गुड। अच्छा, अब मिशन स्कूल की बताओ। हम्म काम बन गया? Good good, very good Chandrakant. अब कान खोलकर सुन लो, कल सुबह अपनी तफ्तीश के मुकम्मल नतीजों के साथ तुमने हर हाल में यहाँ राजनगर में मेरे पास पहुँच जाना है, कोताही ना हो। शाबाश।
प्रभुदयाल ने रिसीवर रख दिया और मेरी तरफ घूमा। उस क्षण उसके चेहरे पर परम संतुष्टि के भाव थे। पाठक साहब, तुमने इस केस को हद से ज़्यादा उलझाने में कोई कसर न उठा रखी, लेकिन मैं भी वादा करता हूँ कल सुबह मैं इस केस की सारी उलझनें सुलझा दूंगा। कल हत्यारा मेरी गिरफ्तार में गिरफ्तारी में होगा। यानी तुम ये केस भी सुलझा लोगे, मैं मुस्कुराता हुआ बोला, और उस साधु को भी झूठा करार दे दोगे जो कहता है कि इस केस में तुम्हें संसारिक यश नहीं मिलेगा। हाँ, कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में देखना कैसे तुम्हारा इंस्पेक्टर प्रभुदयाल की जय जयकार होती है। परसों सुबह तुम्हारा ग्लैमर बॉय जो भी अखबार उठाएगा उसमें मेरी वाही वाही की दास्तान छपी होगी। देख लेना, अंगारों पर लौट जाएगा पट्ठा। देखेंगे। तुम तो यूं कह रहे हो जैसे तुम्हें विश्वास ना हो कि ऐसा हो पाएगा। अच्छा, एक सवाल का जवाब दो प्रभु। पूछो। एक निरीह भेड़ अगर किसी खूंखार भेड़िए पर हमला कर दे और किसी करिश्मा साज तरीके से भेड़िए को मार गिराए तो भेड़ को तुम सजा का हकदार मानोगे या शाबाशी का? इसका कोई हमदर्दी भरा जवाब सोच लोगे तो तुम्हारी समझ में ये भी आ जाएगा कि तुम्हारी कामयाबी के बारे में साधु ने जो बात कही थी उसमें क्या भेद था। अब मैंने उसे प्रतिवाद का अवसर न दिया। सुबह तक के लिए नमस्ते। अगले दिन नगर के तमाम प्रमुख अखबारों के मुख्य पृष्ठ पर उस डबल मर्डर के केस की खबर छपी। खबर के साथ पुलिस का यह स्टैंडर्ड जवाब भी छपा कि पुलिस तेज़ी से कई उपलब्ध सूत्रों पर काम कर रही थी और अगले 48 घंटों में अपराधी के गिरफ्तार हो जाने की पूरी संभावना थी। अगले रोज़ इंस्पेक्टर प्रभुदयाल नौ बजे ही पुलिस हेडक्वार्टर में मौजूद था। सबसे पहले जो दो रिपोर्ट्स उसे मिली वो पीटर फ्रांकोजा के बेटे के पास से बरामद किए गए कोट की बाबत थी। कोट पर जिस दर्जी का बिल्ला लगा हुआ था उसे तलाश कर लिया गया था। उसने कोट को फ़ौरन पहचान लिया और कहा कि वह कोट उसने मिसेज एलिजाबेथ कॉटन के लिए तैयार किया था। कोट पर लगे धब्बों की लेबोरेटरी में जांच की जा चुकी थी। वो इंसानी खून के ही धब्बे साबित हुए थे। फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट कहाँ है? प्रभुदयाल उन रिपोर्ट्स को मेज़ पर उछालता उतावलेपन से बोला, ये रिपोर्ट सिर्फ उन बातों की तस्दीक करती है जो हमें पहले से मालूम है, जबकि फिंगरप्रिंट्स एक्सपर्ट की रिपोर्ट से नई बातें मालूम होने की संभावना है। साहब, प्रिंट्स कोई दो चार तो है नहीं, कितनी जगहों से हासिल हुई, कितने ही प्रिंट्स की क्लासिफिकेशन में टाइम लगेगा ही। कितना टाइम चाहिए उसे? मैंने उससे बात की थी साहब, फिंगरप्रिंट्स एक्सपर्ट और, और दो घंटे में अपनी मुकम्मल रिपोर्ट आपको पेश कर देगा। अभी और दो घंटे?
हेनरी सिल्वेस्टर को यहाँ तलब किया? किया साहब। आया? आ, मैं देखता हूँ जाकर। बंसल फ़ौरन कमरे से निकल गया। लगभग उल्टे पाँव में वापस लौटा। उसके पीछे पीछे चर्च का चेयरमैन हेनरी सिल्वेस्टर भीतर दाखिल हुआ। प्रभुदयाल ने उठकर उसे हाथ मिलाया, उसे कुर्सी कुर्सी पेश किया, बोला हाँ आपने यहाँ आने की जहमत फरमाई, इसके लिए शुक्रिया, मिस्टर सिल्वेस्टर। लेकिन मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। मैं आपसे सिर्फ एक सवाल पूछूंगा, एक नहायत अहम सवाल, कि मैं कल रात हत्या के वक्त कहाँ था? यही सवाल है ना आपका? यही जानना चाहते हैं ना आप कि मेरे पास कत्ल के वक्त की कोई एलिबाई है या नहीं? नहीं नहीं नहीं। ये सवाल मैं आपसे इसलिए नहीं पूछूंगा मिस्टर सिल्वेस्टर, क्योंकि इसका जवाब मुझे आपसे पूछे बिना भी मालूम है। क्या? कल रात हत्या के समय आप अपने बैंकर एस डी अग्रवाल के साथ होटल शाहजहाँ में थे, जहां आपने उसे डिनर के लिए आमंत्रित किया था। वह हैरानी से प्रभुदयाल का मुंह देखने लगा। मिस्टर सिल्वेस्टर, अगर मैं कुछ और भी पूछना चाहता हूँ आपसे। पूछिए। आपने फादर कॉटन के पीछे प्राइवेट डिटेक्टिव लगाए हुए थे? हाँ, ऐसा मैंने इसलिए किया था, वजह मुझे मालूम है। आप चुपचाप मालूम करना चाहते थे कि इस बारे में कोई सच्चाई थी या नहीं कि फादर कॉटन एक विवाहित स्त्री के प्रेम में गिरफ्तार था। ओके? सिल्वेस्टर ने सहमति में सर हिलाया। लेकिन फादर कॉटन के प्रेम संबंध की बात आपको सूझी कैसे? खामा खां तो आपको ये बात सूझी नहीं होगी, ज़रूर कोई बुनियाद रही होगी इसके पीछे। खामा खां नहीं सूझी थी तो कैसे सूझी थी? उत्तर देने के स्थान पर सिल्वेस्टर ने अपनी जेब में हाथ डालकर अपना बटुआ निकाला। उसमें से उसने एक तय किया हुआ कागज़ निकाला और उसे खोलकर प्रभुदयाल के सामने रख दिया। प्रभुदयाल ने कागज़ उठाया और ऊंचे स्वर पर उसे पढ़ना शुरू किया। मिस्टर चेयरमैन, आपके चर्च के पादरी फादर जोसेफ कॉटन का मिसेस सूजन डेनिंग से भयंकर लव अफेयर चल रहा है। इस अफेयर पर फ़ौरन रोक न लगाई गई तो बहुत जल्द बहुत बड़ा स्कैंडल खड़ा हो जाएगा और चर्च की भारी बदनामी होगी। अपनी चेयरमैन की हैसियत से आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप हकीकत का पता लगाएं और वक्त रहते अपने पादरी के कुकृत्यों पर अंकुश लगाएं। अगर आपने फ़ौरन कोई कदम ना उठाया तो कोई बड़ी बात नहीं कि सारी कहानी खून खराबे पर जाकर ख़त्म हो। चर्च का एक सदस्य। इंस्पेक्टर साहब। प्रभुदयाल ने कागज़ पर से सर उठाया तो सिल्वेस्टर बड़ी गंभीरता से बोला, आप मेरी जगह होते और ऐसी कोई चिट्ठी आपको मिली होती तो आप बताइए आप क्या करते? वही जो आपने किया, पहले चुपचाप हकीकत जानने की कोशिश करता।
यस, हकीकत जान चुकने के बाद भी मैंने कोशिश की थी कि बात किसी प्रकार भी हवा ना पकड़ने पाए। मैंने पादरी के परिवार के सदस्यों की मौजूदगी में परिवार पा, में पादरी से बात की थी और उसे कहा था कि हर किसी के हित में या तो वो उस औरत को छोड़ दे या चर्च को छोड़ दे। अपनी अकल के मुताबिक मैंने बेहतरीन कदम उठाया था। पादरी ने वादा किया था कि वो उस औरत से कभी नहीं मिलेगा, लेकिन खून खराबे की नौबत फिर भी आ गई। आपकी राय में उनके अवैध संबंध ही उनके कत्ल की वजह बने थे? और क्या वजह हो सकती थी? आपने पता लगाने की कोशिश की कि चिट्ठी किसने लिखी थी? मैं कैसे पता लगा सकता था? ये हाथ से लिखी चिट्ठी है, हस्तलेख से लिखने वाले की शिनाख्त हो सकती थी। मैं उस हस्तलेख को नहीं पहचानता और हस्तलेख पहचानने के लिए किसी को ये चिट्ठी दिखाते फिरना मुझे मुनासिब नहीं लगा था। मैं ऐसा करता तो बात की गोपनीयता नष्ट हो जाती। हम्म, आप ठीक कह रहे हैं। वैसे आप ऐसा करते भी तो शायद ही कोई नतीजा हासिल होता। क्यों? लिखने वाले ने जानबूझकर अपना हैंडराइटिंग बिगाड़ कर ही चिट्ठी लिखी है और ये भी हो सकता है कि इस इबारत को उल्टे हाथ से लिखा हो। मे भी। आपको ये चिट्ठी कैसे मिली थी? डाक से। लिफाफा कहाँ है उसका? वो तो मैंने उसमें से चिट्ठी निकालते ही फेंक दिया था। चिट्ठी कब मिली थी आपको? तारीख तो मुझे याद नहीं, महीना तो याद होगा। हाँ, महीना याद है। अप्रैल का महीना था जब मुझे ये चिट्ठी मिली थी। ये चिट्ठी हम रख सकते हैं? शौक से रखिए, लेकिन ये प्रेस वालों के पास ना पहुंचाएं प्लीज़। नहीं पहुंचेगी सर। उसके बाद हेनरी सिल्वेस्टर को वहाँ से विदा कर दिया गया। बंसल, प्रभुदयाल उसके जाते ही बोला, इंपीरियल होटल फ़ोन करो और मालूम करो क्या मद्रास के मिस्टर एस कृष्णा राव वहाँ पहुँच गए हैं? एस कृष्णा राव? ये नाम तो मैंने पहले कभी नहीं सुना सर। ये जॉर्ज टाउन के KHALI MAKAN के मद्रासी मालिक का नाम है। वो राजनगर में है? सुधाकर ने प्रभुदयाल की तरफ देखा। कृष्णा राव जिस प्रॉपर्टी एजेंट के माध्यम से अपना मकान सदियों से किराए पर दिया करता था, उससे मैंने कृष्णा राव का मद्रास का पता हासिल किया था और कल रात अपने घर से वहाँ उसे फ़ोन किया था। उसने मुझसे फ़ोन पर बात करने के स्थान पर मुझे बताया कि एकाएक कोई ज़रूरी काम आन पड़ने की वजह से आज सुबह की फ़्लाइट से वो राजनगर पहुँच ही रहा है और उसने मुझे बताया कि वो आकर यहाँ पर इंपीरियल में ठहरेगा। मालूम करो अगर वो वहाँ आ गया है तो हम अभी उससे बात करने चलेंगे। बंसल ने फ़ोन किया। एस कृष्णा राव इंपीरियल में पहुँच चुका था। एक क्षण भी नष्ट किए बिना हम लोग इंपीरियल की ओर रवाना हो गए।
एस किशन राव एक कम से कम सत्तर साल का बहुत कृशकाय वृद्ध निकला। उसने बड़े सब्र के साथ प्रभुदयाल की बात सुनी। लेकिन इंस्पेक्टर साहब, जॉर्ज टाउन की उस प्रॉपर्टी से मेरी अब कोई रिश्तेदारी नहीं, इसलिए मुझसे वहाँ घटी घटना के बारे में कुछ पूछना बिल्कुल बेकार है। आपकी कोई रिश्तेदारी नहीं? आप क्या उस मकान के मालिक नहीं? नहीं, लेकिन चौकीदार धनीराम तो कहता है। <laughs> उसे खबर नहीं है, अब मैं उस मकान का मालिक नहीं। अरे अब से क्या मतलब है आपका? अब मैंने वो मकान बेच दिया है। ओह, ऐसा कब किया आपने? फरवरी में। वजह? ये मकान मेरे कोई ख़ास काम नहीं आ रहा था। कुछ ही महीने तो मैं यहाँ आकर रहा करता था और अब मैं बहुत बूढ़ा हो गया हूँ, इसलिए अब हर साल मौसम बदलने पर राजनगर से मद्रास और मद्रास से राजनगर शिफ्ट करना मेरे बस का नहीं रहा था। इस बार मैंने पक्के तौर पर मद्रास में ही रहने का फ़ैसला कर लिया था। इत्तेफाक से तभी मुझे एक निहायत मुफीद ग्राहक भी मिल गया था, सो मैंने मकान बेच दिया था। जबकि पहले आप सर्दियों सर्दियों के छः महीने उसे किराए पर दे दिया करते थे। हाँ, मेरा एजेंट ही कोई मुनासिब इज्जत इज्जतदार सीजनल ग्राहक या किराएदार कह लीजिए आप, ढूंढ लिया करता था। पिछली बार उसने मकान मिसेस सूजन डैनिंग नामक एक महिला को दिया था। एजेंट ने मुझे बताया था कि वो महिला बहुत ही सिक्के बंद सिफारिश लाई थी। किसकी? एक खुदा के बंदे की, चर्च ऑफ सेंट माइकल के पादरी की। हो आई सी। फिर पिछली फरवरी में मेरे पास मकान की खरीद की एक ऑफ़र आई। विशालगढ़ की किसी पार्टी ने मेरे एजेंट से टेलीफोन पर संपर्क स्थापित किया था और वहाँ मकान खरीदने की इच्छा व्यक्त की थी। मेरे एजेंट ने उसे बताया था कि मकान उस वक्त खाली नहीं था और उसके खाली होने में छः महीने लग सकते थे। उत्तर में खरीदार ने कहा था कि उसे मकान खाली कराने की कोई जल्दी नहीं थी, वो छः महीने इंतज़ार कर सकता था। दरअसल वो मकान इन्वेस्टमेंट के तौर पर ख़रीदना चाहता था। वो कहता था कि उसे किसी ने बताया कि दो तीन साल में इस इलाके में प्रॉपर्टी की कीमत दुगनी तिगनी हो जाएगी। मकान की जो कीमत वो ऑफ़र कर रहा था वो मेरी उम्मीद से कहीं ज़्यादा थी। मकान बेचने में तो मैं पहले से इच्छुक था, इसलिए मैंने बेहिचक वो कीमत कबूल कर ली और ख़रीदार ने फ़ौरन पूरी रकम मुझे अदा कर दी। यानी कि जिस शख्स ने आपसे मकान ख़रीदा आपने कभी उसकी सूरत नहीं देखी? मैंने क्या, मेरे एजेंट ने भी नहीं देखी। ऐसा कैसे हो सकता है? आपके एजेंट को आखिर खरीदार ने कीमत तो अदा की होगी। एजेंट ने खरीदार को प्रॉपर्टी का मुआयना तो कराया होगा। उसने कोई ऐसा इंतज़ाम तो किया होगा कि किराएदार से किराया अब उसे मिले।
मेरे ख्याल से उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया था। मकान की कीमत विशालगढ़ के किसी प्रॉपर्टी डीलर ने अपने चेक की सूरत में अदा की थी। और विशालगढ़ के उस प्रॉपर्टी डीलर का नाम क्या था? मुझे नहीं मालूम। खरीदार का क्या नाम था? वो भी मुझे नहीं मालूम। कमाल है। इंस्पेक्टर, मुझे जब मद्रास में बैठे बैठे अपनी उम्मीद से बाहरी कीमत मिल गई और अपनी प्रॉपर्टी की तो इन बातों को जानकर मैंने क्या लेना था? लेकिन ये बातें आपके एजेंट को तो मालूम होगी। हम्म, होंगी तो सही। आप फ़ोन करके अपने एजेंट से मालूम कीजिए। उसने एजेंट को फ़ोन किया। मालूम हुआ कि खरीदार का नाम जॉन स्मिथ था। पता house number 25 Richmond road, Vishalgarh था। वहाँ से प्रॉपर्टी डीलर का नाम सरदार प्रीतम सिंह था। उसकी फर्म का नाम अशोका प्रॉपर्टी डीलर्स था, जो कि कमर्शियल स्ट्रीट में कहीं स्थित थी। इस जानकारी के साथ हम वापस लौट पड़े। विशालगढ़ में इंस्पेक्टर सक्सेना को फ़ोन लगाओ फ़ौरन। हेडक्वार्टर लौटते ही प्रभुदयाल ने हुक्म दंदनाया। राजनगर और विशालगढ़ के बीच में ट्रंक डायलिंग की सुविधा प्राप्त थी। दो मिनट में वांछित कॉल लग गई। इंस्पेक्टर सक्सेना के लाइन पर आते ही बंसल ने फ़ौरन रिसीवर प्रभुदयाल को सौंप दिया। हेलो सक्सेना, मैं प्रभुदयाल बोल रहा हूँ। हाँ, कैसे हो? हम्म, मैं भी ठीक हूँ। नहीं नहीं, उस रिपोर्टर के बारे में फ़ोन नहीं किया मैंने। और वो सुनो, मदन वर्मा के कत्ल के केस के बाद से तो सुनील ने तुम्हारे शहर में कदम भी नहीं रखा होगा। हाँ। हम्म, तुम्हें परसों रात यहाँ राजनगर में हुए डबल मर्डर के केस की खबर लगी? हाँ, अच्छा। हाँ तो सुनो, यानी यहाँ का आज का अखबार वहाँ पहुँच चुका है। कौन सा अखबार आता है? ब्लास्ट। नहीं, कवरेज सुनील की नहीं है, वो तो आजकल अस्पताल में पड़ा है। अरे तुम उसका किस्सा छोड़ो, मेरी वो बात सुनो जिसके लिए मैंने तुम्हें फ़ोन किया है। हाँ सुनो, मुझे 25 रिचमंड रोड पर रहने वाले जॉन स्मिथ नाम के एक आदमी की मुकम्मल जानकारी जल्द से जल्द चाहिए। मुझे मालूम हुआ है कि हाल ही में उस शख्स ने यहाँ जॉर्ज टाउन में स्थित वो इमारत खरीदी थी जिसमें कि ये डबल मर्डर केस का वाक़या हुआ है। इमारत उसने कमर्शियल स्ट्रीट में स्थित अशोका प्रॉपर्टी डीलर्स के माध्यम से खरीदी थी। क्या उसके मालिक सरदार प्रीतम सिंह को तुम व्यक्तिगत तौर के रूप में जानते हो? वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। हाँ तो सुनो, उससे जॉन स्मिथ के बारे में पूछताछ करो। वैसे मुझे ये नाम फर्जी लगता है, लेकिन कथित जॉन स्मिथ का हुलिया तो उसे याद ही होगा। आज के ब्लास्ट में कत्ल से संबंधित हर व्यक्ति की तस्वीर छपी है और अखबार तुम्हारे पास होगा ही। हाँ। हम्म हाँ तो सुनो, उसमें छपी Peter Frankoza, John Samson, S Ibrahim, Henry Sylvester, William Denning और टोनी फ्रांकोजा की तस्वीरों की तरफ सरदार प्रीतम सिंह का ध्यान दिलाना और उनसे पूछना क्या उन्हीं में से किसी को वो जॉन स्मिथ के नाम से तो नहीं जानता था। और सक्सेना, ये काम फ़ौरन होना चाहिए, सौ काम छोड़कर होना चाहिए। शुक्रिया। जो बात सामने आए उसकी फ़ौरन मुझे खबर करना। चलो मैं फ़ोन रखता हूँ।
प्रभुदयाल ने रिसीवर रख दिया। तभी इंटरकॉम टेलीफोन की घंटी बजी। बंसल ने रिसीवर उठाया। वो कुछ क्षण सुनता रहा, फिर प्रभुदयाल से बोला, साहब, नीचे अपनी बीवी की लाश क्लेम करने की खातिर विलियम डैनिंग आया है। उससे पूछो, क्या उसके साथ उसकी बेटी भी आई है? आई है साहब। हम्म बहुत अच्छे मौके पर आए ये लोग। मैं याद ही कर रहा था इन लोगों को। फ़ौरन ऊपर बुलाओ इन्हें। बंसल ने फ़ोन पर प्रभुदयाल का आदेश दोहरा दिया। दो मिनट बाद डैनिंग पिता पुत्री प्रभुदयाल के कमरे में पहुंच गए। मैं सर यहाँ लाश क्लेम करने आया था। गनीमत थी कि वह सुबह सवेरे भी पिया हुआ नहीं था। लाश मिल जाएगी, मैं अभी सारे इंतज़ाम कर देता हूँ। तुम ज़रा एक मिनट बैठो। बैठो बेटे। दोनों बैठ गए। विलियम, तुम्हारी बीवी की मौत का मुझे बहुत अफसोस है, लेकिन होना तो वही होता है जो ऊपर वाले को कबूल होता है। अब तो तुम्हें यह सोचना चाहिए कि दिवंगत आत्मा को तभी शांति मिलेगी जबकि उसका हत्यारा गिरफ्तार हो जाए। यस सर, वो तो है ही। अब तो तुम ये बात मानते हो कि तुम्हारी बीवी के पादरी से ताल्लुकात थे? ताल्लुकात थे या नहीं थे? जब वो कहानी ही ख़त्म हो गई तो इन बातों को दोहराने से क्या फ़ायदा? सामाजिक तौर से तो कोई फ़ायदा नहीं विलियम, लेकिन पुलिस इन्वेस्टिगेशन में फ़ायदा हो सकता है, इसलिए प्लीज़ जवाब दो। थे मेरी बीवी के पादरी से ताल्लुकात, और तुम्हें इन ताल्लुकात की भनक बहुत पहले ही नहीं पड़ गई थी? उसने धीरे से सहमति में सर हिलाया। बेटे रोज़, तुम्हें कुछ मालूम था इस बारे में? नहीं, लेकिन बात तो सच थी। अब हमें ये भी मालूम है कि जॉर्ज टाउन की पंद्रह नंबर इमारत में वो दोनों छुप छुप कर मिला करते थे। मेरे जहन में इस अपराध की एक थ्योरी है। उस थ्योरी में मैं ये मानकर चलता हूँ कि तुम्हारी मम्मी का या तो पादरी साहब का कोई दुश्मन उनकी टो में लगा हुआ था और वो चुपचाप उस KHALI MAKAAN में दाखिल होने का कोई ज़रिया भी पैदा कर चुका था। अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि कोई ऐसा कैसे कर पाया। रोज़ बेटे, मैंने कल तुम्हारे घर तुमसे एक सवाल पूछा था, क्या कभी तुम्हारी मम्मी ने अपनी कोई चाबी खो जाने की शिकायत की थी? और मेरी थ्योरी ये है कि किसी ने तुम्हारी मम्मी की KHALI MAKAAN की चाबी चुरा कर उससे अपने लिए डुप्लीकेट चाबी तैयार करवा ली थी और तुम्हारी मम्मी की चाबी उसकी जगह पर रख दी थी। लेकिन इस बात से भी तस्दीक होती है कि अगले दिन तुम्हारी मम्मी को वो चाबी मिल गई थी, यानी कि चाबी खामखा खोई थी और खामखा मिल भी गई थी। अब घर से चाबी चुराने की सुविधा तो किसी घर के आदमी को या किसी घर में आने वाले आदमी को ही हो सकती है। घर का आदमी? इससे क्या मतलब है आपका? मैं या रोज़? आप इंस्पेक्टर साहब हम पे इल्ज़ाम लगाना चाहते हैं कि हम दोनों में से किसी ने चाबी चुराई है? मैं किसी पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहता, मैं केवल हकीकत जानना चाहता हूँ। मुझे तो चाबी के वजूद की भी खबर नहीं थी, मुझे तो जॉर्ज टाउन के उस मकान की भी खबर नहीं थी। जिस चीज़ की बाबत मैं कुछ जानता तक नहीं, उसे मैं चुराता क्यों?
मैंने भी चाबी कभी नहीं चुराई अंकल, रोज़ ने बड़ी मासूमियत से सवाल जवाब दिया। फिर तो यह काम घर में आए किसी मेहमान का था। रोज़ तुम घर में ज़्यादा होती हो, तुम बताओ, क्या तुम्हारी निगाह में घर में आया ऐसा कोई मेहमान है जो चाबी चुरा सकता हो? वो सोचने लगी। अच्छा ये बताओ, ज़्यादातर मिलने जुलने कौन लोग आते थे तुम्हारी मम्मी से? मम्मी की फ्रेंड्स आती थी। कौन सी फ्रेंड्स? जो मम्मी की तरह चर्च की नौकरी या कोई सोशल सर्विस करती थी। मम्मी क्या सोशल सोशल सर्विस करती थी? मम्मी चर्च में समूह गान में हिस्सा लेती थी। उसकी तरह समूह गान में हिस्सा लेने वाली और लड़कियां अक्सर हमारे घर आती थीं। चर्च के स्कूल की टीचर्स भी आती थीं। पादरी की सेक्रेटरी भी आती थी। कौन सी, पुरानी या नहीं? दोनों आती थी। हेलन रिडली भी आती थी और सिल्विया नॉरिस भी आती थी। दो महीने पहले जब तुम्हारी मम्मी ने चाबी चोरी होने की शिकायत की थी, तब तुम्हारे घर में कौन आया था? सभी आए थे। मर्द कोई नहीं आता था? नहीं। तुम्हारे ख्याल से घर में आने वाली औरतों में से कौन चाबी चुरा सकती थी? कोई भी चुरा सकती थी, लेकिन कोई ख़ास नाम तुम्हारी निगाह में नहीं? उसने इनकार में सहलाया। अच्छा ये बताओ, जिस दिन चाबी चोरी हुई थी उससे अगले दिन तुम्हारे घर में कौन कौन आया था? तब हेलन रिडली आई थी और सिल्विया नॉरिस आई थी और पादरी की बीवी भी आई थी। ये लोग सब इकट्ठे आए थे? नहीं नहीं, अलग अलग टाइम पे आए थे। रोज़ तुम चाहती हो तुम्हारी मम्मी के हत्यारे को उसको इस ऐसा करने की सज़ा मिले? उसने सहमति में सर हिलाया। तो फिर सोच कर बताओ बेटे, क्या कोई ऐसी बात है जो केस से दूर दराज का भी रिश्ता रखती हो, लेकिन तुमने हमें ना बताई हो? हाँ, एक बात है। उसका वह उत्तर सुनकर विलियम हैरानी से उसका मुंह देखने लगा। क्या क्या बात है? बड़ी अजीब सी बात है। बात? मम्मी के नाम ना एक गुमनाम चिट्ठी आई थी। कब? मार्च या अप्रैल में आई थी। और क्या लिखा था उस चिट्ठी में? बड़ी अजीब सी बात लिखी थी उसमें। मम्मी के नाम एक चेतावनी लिखी थी। लिखा था कोई मम्मी को जहर देने की कोशिश कर सकता था, इसलिए सावधान रहे। इस चिट्ठी की बात मुझे तो नहीं बताई थी सूजन ने, विलियम बोला। रोज़ खामोश रही। वो चिट्ठी कहाँ गई? उसे तो मम्मी ने तभी फाड़ कर फेंक दिया। हम्म। प्रभुदयाल ने अपनी जेब से वह गुमनाम चिट्ठी निकाली जो उसे हेनरी सिल्वेस्टर से हासिल हुई थी। उसने उसे खोल कर रोज़ के सामने रखा। ज़रा इसे देखो बेटे, तुम्हारी मम्मी के नाम आई वो गुमनाम चिट्ठी क्या ऐसी हैंडराइटिंग में लिखी हुई थी? हाँ, बिल्कुल ऐसे ही उबड़ खाबड़ शब्दों में लिखी थी वो लेटर।
प्रभुदयाल ने एक गहरी सांस ली। उसने चिट्ठी को तह करके वापस जेब में रख लिया। तभी बगल में कागजात का एक मोटा पुलिंदा दबाए फिंगरप्रिंट्स एक्सपर्ट वहाँ पहुँचा। प्रभुदयाल ने तुरंत विलियम और उसकी बेटी को धन्यवाद किया और लाश को रिलीज़ का तुरंत इंतजाम करने के लिए सुधाकर के साथ उन्हें वहाँ से विदा कर दिया। फिंगरप्रिंट्स एक्सपर्ट प्रभुदयाल के सामने बैठ गया। उसने अपना पुलिंदा खोला। उसमें मौजूद फिंगरप्रिंट्स की तस्वीरों की अपने सामने मेज़ पर दुकान से लगाने लगा। प्रभुदयाल गहरी दिलचस्पी भरी निगाहों से उसे देख रहा था। मैंने सारे प्रिंट्स को क्लासीफाई कर लिया है सर, और उन्हें स्टडी भी किया है। शुक्र है। मेरा काम बहुत कठिन, बड़ा लंबा और बहुत ज़िम्मेदारी का और बहुत सब्र के साथ किए जाने वाला है सर, इसलिए देर। मालूम है मालूम है, भूमिका छोड़ो, काम पर आओ। ये सारे प्रिंट्स हैं, मैंने चर्च के उस झरोखे से उठाए थे जहाँ बाइबल रखे थे, पादरी और सूजन के पोस्ट ऑफिस से। हम्म, तो ये तीन अलग लोगों के हाथों के प्रिंट हैं। उनकी शिनाख्त हुई? हुई सर। पानी के गिलासों के माध्यम से हमारे पास केस से संबंधित तकरीबन हर व्यक्ति के प्रिंट हैं और पादरी और सूजन के प्रिंट मैंने उनकी लाशों पर से उतार लिए थे। मतलब की बात पर आओ सर। सर, ये प्रिंट पादरी के, सूजन डेनिंग के और उस स्त्री के हैं जिसका नाम मुझे हेलन रिडली बताया गया है। हेलन रिडली? प्रभुदयाल ने एक अर्थपूर्ण निगाह बंसल पर डालते हुए नाम दोहराया। फिर तो गोंद की जो शीशी मैंने तुम्हें दी थी उस पर भी हेलन रिडली के ही निशान होंगे। बड़े स्पष्ट निशान थे सर। एक अंगूठा तो शीशी की गर्दन के गिर्द जमी गोंद पर ऐसा चिपका था कि निशान उठाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी। उसे सीधे शीशी पर से ही पढ़ा जा सकता था। हम्म, तो यानी हेलन रिडली वो स्त्री थी जो पादरी और सूजन के प्रेम पत्र खोल खोल कर पढ़ा करती थी और पढ़कर उन्हें फिर से गोंद लगाकर चिपकाकर वापस यथास्थान रख दिया करती थी। फिर तो साहब, बंसल बोला, सूजन की KHALI MAKAAN की चाबी भी उसी ने चुराई होगी। बकौल रोज़ चाबी चोरी होने के दिन और चाबी वापस मिलने के दिन दोनों दिन हेलन सूजन के घर गई थी। तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन केस की किसी मेजर घटना के साथ उसका रिश्ता जोड़ना मुहाल है। तुम आगे बढ़ो। बढ़ईगिरी के औजार पानी में एकदम धुल धुल गए थे, लेकिन फिर भी एक आरी पर से फिंगरप्रिंट्स मिले हैं। उस पर ग्रीस लगी हुई थी, जिसकी वजह से ग्रीस पर लगे फिंगरप्रिंट्स पानी में धुल नहीं सके थे। किसकी उंगलियों के निशान थे आरी पर? पादरी की। क्या? और लोहे के बाटों पर भी पादरी की ही उंगलियों के निशान थे। और KHALI MAKAAN की उस अलमारी के भीतर से जिसमें से कोई छुपका खड़ा हुआ था। तभी सुधाकर ने भीतर कदम रखा। उसके साथ एक सफ़ेद दाढ़ी वाला सरदार और एक युवक था। साहब, ये टिम्बर स्टोर का मालिक हरनाम सिंह और यह युवक तारकपुर डाकखाने का तार बाबू है। इन्हें पादरी की लाश दिखाने के लिए आज यहाँ तलब किया गया था।
आ, मैंने पादरी की लाश इन्हें दिखा दी है साहब। आपने लाश को पहचाना सरदार साहब? आहो जी, साफ साफ ओहो ही बंदा मरा पड़ा था जी, जो हमारे पास लकड़ी और बड़ेगिरी के औजार खरीदने आया था। आपने उसे ठीक से पहचाना है? पक्का पहचाना है जी, हम एक बारी जो शक्ल देख लें उसे भूलते नहीं। आज के अखबार में तो फ़ोटो छपी है उसकी, हमने तो उसी फ़ोटो से पहचान लिया था जी। और आप आप क्या कहते हैं लाश के बारे में? साहब, परसों शाम वही आदमी मेरे पास तार देने आया था। पक्की बात? एकदम पक्की बात साहब। प्रभु दयाल को शर्म बड़े चिंतित भाव से गर्दन हिलाता रहा, फिर बोला, सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग तशरीफ़ ले जा सकते हैं। दोनों प्रभु दयाल का अभिवादन करके वहाँ से विदा हो गए। टेलीग्राम भी पादरी के टाइपराइटर पर टाइप की गई थी सर, बंसल पीछे से बोला। और हम समझ रहे थे कि टाइपराइटर इस्तेमाल करने वाला कोई और था, लेकिन अब लगता है टेलीग्राम किसी और ने नहीं, पादरी ने खुद टाइप की थी और खुद ही तारापुर जाकर बुक कराई थी। बंसल खामोश रहा। लकड़ी उसने खरीदी, प्रभुदयाल यूं बोला जैसे अपने आप से बातें कर रहा हो। किश्ती उसने बनाई, लोहे के बाट उसने मुहैया कराए। कत्ल के वक्त चौकीदार धनीराम को इलाके से दूर रखने के लिए तार उसने भेजी। ये क्या गोरख धंधा है पाठक साहब, मारने वाले और मरने वाला एक ही शख्स कैसे हो सकता है? कातिल ही मकतूल कैसे बन गया? कोई कुछ ना बोला। <laughs> मेरे बोलने का तो मतलब ही नहीं था। प्रभुदयाल फिर फिंगरप्रिंट्स एक्सपर्ट की तरफ आकर्षित हुआ। तुम पहले अपनी बात पूरी करो यार, मैंने क्या पूछा था तुमसे? आप पूछ रहे थे सर कि KHALI MAKAN में कत्ल का घटनास्थल बने कमरे की अलमारी में से किसकी उंगलियों के निशान। तभी टेलीफोन की घंटी बज उठी। हमेशा अपने किसी मातहत को फ़ोन उठाने के लिए कहने वाले प्रभुदयाल ने जैसे उस व्यवधान से चिढ़कर खुद फ़ोन उठाया। वह कुछ क्षण फ़ोन सुनता रहा और फिर उसने धीरे से रिसीवर क्रैडल पर रख दिया। विशालगढ़ से इंस्पेक्टर सक्सेना का टेलीफोन था। वहाँ रिचमंड रोड की पच्चीस नंबर इमारत में कोई जॉन स्मिथ नहीं रहता। कभी रहता था लेकिन अब नहीं रहता। कोई कुछ ना बोला। पता नहीं क्यों कमरे में एकाएक बड़ा रहस्यपूर्ण सन्नाटा छा गया था। यूं लगता था जैसे हर कोई मेरे अलावा किसी बहुत बड़े रहस्योद्घाटन की प्रतीक्षा में सांस रोके खड़ा था। लेकिन वहाँ के प्रॉपर्टी डीलर सरदार प्रीतम सिंह ने कथित जॉन स्मिथ को अखबार में छपी उसकी तस्वीर से फ़ौरन पहचान लिया था। केस से संबंधित जिन छह व्यक्तियों के अखबार में फ़ोटो छपी थी उनमें से ही एक हमारा जॉन स्मिथ था। कौन सा? चर्च ऑफ सेंट माइकल का पादरी रेवेंडर डॉक्टर जोसेफ कॉटन। हमारे मकतूल पादरी वह शख्स था जिसने जॉन स्मिथ के फर्जी नाम से जॉर्ज टाउन का पंद्रह नंबर वाला KHALI MAKAN खरीदा था। तभी कमरे में सब इंस्पेक्टर चंद्रकांत ने कदम रखा।
तुम जो कुछ जबानी बता रहे हो उसको रिपोर्ट की सूरत में लिखकर भी लाए हो? प्रभुदयाल बड़े बेसब्रेपन से फिंगरप्रिंट्स एक्सपर्ट से बोला। एक्सपर्ट बोला, हाँ। उसने अपने सामने फैले कागजात में से दो फुल स्केप टाइप शुदा कागज़ अलग किए। रिपोर्ट मुझे दो और ये सब कुछ यहीं छोड़ जाओ, मैं तुमसे फिर बाद में बात करता हूँ। जी सर, बेहतर। वो तुरंत वहाँ से विदा हो गया। आओ चंद्रकांत। फिर प्रभुदयाल सब इंस्पेक्टर चंद्रकांत की ओर मुड़ा। साहब, मैं सीधे इकबालपुर से आ रहा हूँ। काम बना? अकेले आए हो? अकेले नहीं आया साहब, जिसे लेने गया था उसे लेकर साथ आया हूँ। गुड। गवाह के तौर पर मैं साथ में स्कूल की मैट्रन को भी लेकर आया हूँ। Very good. अब कहाँ है वो लोग? नीचे कार में बैठे हैं सर। गुड। उन्हें थोड़ा आराम का मौका दो, नाश्ता पानी कराओ और फिर अब से ठीक तीन घंटे बाद उनके साथ जॉर्ज टाउन के मकान में पहुँचो। वहाँ उन्हें दूसरी मंजिल के कोने वाले कमरे में बिठा दो, दरवाज़ा बंद कर दो। तुम्हारे यहाँ पहुँचने के बाद वहाँ बहुत लोग पहुँचेंगे, लेकिन किसी को उनकी मौजूदगी की भनक भी नहीं मिलनी चाहिए। समझ गए? Yes sir. और जब तक मैं ना बुलाऊं तुमने उस दरवाजे के पास से नहीं हटना है। Yes sir. जब बुलाऊं तो तुमने उन दोनों के साथ मेरे सामने पेश होना है। Yes sir. जाओ। चंद्रकांत वहाँ से विदा हो गया। अब तुम। प्रभुदयाल बंसल से संबोधित हुआ। सुधाकर को पकड़ लो और जितने आदमी और ज़रूरी हों साथ लेकर जाओ। तुम्हारा ये काम है कि आने वाले तीन घंटे के भीतर तुमने इस केस से संबंधित हर व्यक्ति को जॉर्ज टाउन के KHALI MAKAAN में जमा करना है। हुँ? वहाँ तुमने सबको पहली मंजिल पर स्थित ड्राइंग रूम में बिठाना है और मेरे अगले आदेश की प्रतीक्षा करनी है। सर, अगर किसी ने आने से इनकार कर दिया।